हेलो एवरीवन, ये तो हम सभी जानते हैं कि इंडिया के अंदर शादी करना is far easier than getting a divorce. अगर हम divorce की बात करें तो ये एक इमोशनली और लीगली चैलेंजिंग एक्सपीरियंस होता है and it takes on in many forms, जिसमें से एक होता है म्यूचुअल कंसेंट। इस तरीके के केस के अंदर जो दोनों कपल्स हैं वो अग्री करते हैं to file for divorce without blaming any one person. और इस तरीके के केसेस में जो divorce का प्रोसीजर होता है वो काफ़ी ईजी होता है as compare to other forms, क्योंकि जो प्रोसेस है, जो पूरा प्रोसीजर स्पैन है वो भी कम होता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये भी ईजी है। It is also a difficult process, जिसे नोट किया सुप्रीम कोर्ट ने in the case of Shilpa Shailesh versus Varun Srinivasan और इंट्रोड्यूस किए टू सिग्निफिकेंट चेंजेस। पहला तो ये कि जो इररिट्रीवेबल ब्रेकडाउन ऑफ मैरिज है, it is now considered as a ground for divorce. और सेकेंड चेंज जो वो लाए हैं वो ये है कि अब जो कपल्स हैं उन्हें हिंदू लॉ के अंडर सिक्स महीने का जो मैंडेटरी कूलिंग पीरियड था उसे अंडरगो नहीं करना पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि उन कपल्स की शादियाँ जिनके अंदर कोई भी स्कोप नहीं बचा है कि वो साथ में रहेंगे, तो उन शादियों के अंदर ये जो छः महीने का मैंडेटरी कूलिंग पीरियड था कि नहीं साथ में रहना पड़ेगा या फिर देखा जाएगा, उन्हें टाइम देना कि शायद कुछ ठीक हो जाए, तो इस तरीके की ज़रूरत नहीं है। कोर्ट अब डायरेक्टली उन्हें divorce जो है वो ग्रांट कर देगा। अब हम बात कर लेते हैं about the laws related to divorce in India. तो इंडिया के अंदर जनरली जो divorce से रिलेटेड लॉज हैं वो आता है अंडर द पर्सनल लॉ। जैसे कि हिंदूज़ के लिए है हिंदू मैरिज एक्ट, क्रिश्चियंस के लिए है क्रिश्चियन मैरिज एक्ट, मुस्लिम्स के भी उनके अपने पर्सनल लॉज हैं। तो इस तरीके से हर पर्सन, हर वो इंसान जो जिस रिलीजन को बिलोंग करता है उनका अपना पर्सनल लॉ है जिससे divorce गवर्न होता है। लेकिन इन सब में एक एक्सेप्शन है, वो है special marriage act. Special marriage act के केस में क्या होता है, वो कपल्स जो कि इंटरफेथ कपल्स हैं, यानी अलग-अलग रिलीजन के कपल्स हैं और उन्होंने शादी कर ली है और आगे चल के फिर अगर उन्हें divorce लेना है तो उन्हें जाना पड़ेगा under the special marriage act. लेकिन आज जिस केस के बारे में हम बात करने वाले हैं वो आता है under the Hindu marriage act. तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि हिंदू मैरिज एक्ट divorce के बारे में क्या कहता है, वो कौन सा प्रोविजन है जो इससे डील करता है। So section 13 sub clause 1 and sub clause 2 deals with the divorce under the Hindu marriage act. और इन दोनों ही सबसेक्शंस के अंदर हमें ग्राउंड्स प्रोवाइडेड हैं कि अगर किसी को divorce फाइल करना है तो किन ग्राउंड्स के ऊपर वो फाइल कर सकता है, which includes adultery, cruelty, desertion and one of the parties being of unsound mind. इसे हम फॉल्ट थ्योरी के नाम से भी जानते हैं। इन 1976 हिंदू मैरिज एक्ट के अंदर एक और अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस किया गया था और वो था सेक्शन 13 सब क्लॉज बी। इस सेक्शन के थ्रू एक और ग्राउंड इंट्रोड्यूस किया गया था, वो था म्यूचुअल कंसेंट, जिसके अंदर दोनों पार्टीज जो हैं वो divorce के लिए फाइल करती हैं without blaming each other before a competent court. और जिन ग्राउंड्स के अंदर वो इस divorce को फाइल कर सकती हैं वो है कि अगर दोनों स्पाउसेस जो हैं वो सेपरेटली रह रहे हैं फॉर ओवर अ ईयर, और they are unable to live together and they mutually agree that the marriage should be dissolved. इसके बाद पार्टीज को एक सेकेंड एप्लीकेशन फाइल करनी होती है before the court after at least six months but not later than eighteen months from the date of the first application. और इसी को कहा जाता है मैंडेटरी कूलिंग पीरियड। इस पीरियड के दौरान जो कपल्स हैं उनसे एक्सपेक्ट किया जाता है या तो वो रिकनसाइल या रीअफर्म करें अपने इंटेंशन को ऑफ डिवोर्सिंग ईच अदर, या फिर जो कोर्ट है वो टिपिकली फाइनलाइज कर देता है the decree of divorce only if the couple reaffirms कि जो उनका divorce का इंटेंशन है वो अभी भी वही है आफ्टर द कूलिंग पीरियड। और सेक्शन थर्टीन बी के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया था एक नो फॉल्ट ग्राउंड, क्योंकि कोर्ट ने ये देखा कि ये जो कूलिंग पीरियड होता है, ये जो मैंडेटरी कूलिंग पीरियड है, कई बार वो काफ़ी डिफिकल्ट होता है दोनों ही स्पाउसेस के लिए, as they may find it hard to sustain the burden of a relationship just for a legal requirement at the cost of their mental health, safety issues, disputes regarding custody and alimony. और इन्हीं सब चीज़ों को सुप्रीम कोर्ट ने ध्यान दिया और समझा कि इस तरीके के केसेस जहाँ पे मैरिज का इररिट्रीवेबल ब्रेकडाउन हो चुका है, वहाँ पे हमें ये जो कूलिंग पीरियड है उसे हटा देना चाहिए। और यही सुप्रीम कोर्ट ने कहा इन द प्रेजेंट केस, जिसके बारे में हम अभी बात कर रहे हैं। सो लेट्स अंडरस्टैंड कि एग्जैक्टली सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के अंदर आखिर कहा क्या है, क्या जजमेंट दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने एक्नॉलेज किया कि ये जो प्रोविजन है, इसका जो इंटेंशन है, it is to enable couples to salvage a marriage, लेकिन काफ़ी सारे इंस्टेंसेस में ये देखा गया है कि इस तरीके के जो प्रोविजंस हैं ये स्ट्रेच कर देते हैं misery of couples caught up in an already disintegrated marriage. और इसी को ध्यान में रखते हुए कोर्ट ने ये हेल्ड किया कि जो डिवोर्सेज हैं they can be granted on the basis of an irretrievable breakdown of marriage without apportioning blame. And by invoking its powers under article 142 sub clause 1, court ने ये ऑब्जर्व किया that it is in the best interest of the parties that instead of elevating the suffering that come from the cooling period, court का ये मानना था कि इस तरीके की जो डिक्रीज हैं they can only be passed with discretion after considering various factors. सबसे पहला तो है कि शादी होने के बाद जो कपल है वो कितने टाइम तक साथ में रहा। सेकंड है कि कब से ये जो कपल है वो अलग रह रहा है, कि शादी तो हो गई, शादी के बाद कुछ टाइम वो साथ भी रहे, लेकिन क्योंकि उनकी आपस में नहीं बन रही थी इसलिए वो काफ़ी टाइम से अलग रह रहे हैं, तो वो कितने टाइम से अलग रहे हैं ये भी कंसिडर करना ज़रूरी है। थर्डली कि वो एक दूसरे पे क्या आरोप लगा रहे हैं, उनके जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो एक दूसरे पे क्या आरोप लगा रहे हैं, क्या शिकायतें हैं, तो जो नेचर ऑफ एलिगेशन है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। उसके बाद कोर्ट देखेगा कि जो ऑनगोइंग लीगल प्रोसीडिंग्स हैं including the order pass so far and their impact on the relationships of the parties. इसके बाद कोर्ट देखेगा कि मीडिएशन और नेगोशिएशन के कितने अटेम्प्ट्स दिए गए थे, क्या कोशिश की गई कि दोनों पार्टीज़ को बिठाल के समझने की कोशिश की जाए, उन्हें समझाने की कोशिश की जाए कि नहीं ये शादी चल सकती है, तो इस तरीके के कितने अटैम्प्ट्स हो चुके हैं। And lastly if the period of separation is sufficiently long और नॉट। जैसे कि अगर छः साल से वो दोनों लोग अलग रह रहे हैं तो वो एक सफिशिएंट टाइम पीरियड है ये समझने के लिए कि इस शादी में अब कुछ नहीं बचा है, अननेसेसरी छः महीने का और डिले करके भी कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो ये तो बात हो गई उन रीजंस की जो कोर्ट कंसिडर करेगा before granting the decree of divorce. लेकिन ये जो जजमेंट है उसके और भी काफ़ी सारे फैसेट्स हैं जो हमें कंसिडर करने चाहिए। जैसे कि इस केस के अंदर कोर्ट ने ये भी हेल्ड किया कि in case of application under section thirteen B of the Hindu Marriage Act, जो फैमिली कोर्ट है जिसके जुरिस्डिक्शन के अंदर ये divorce का केस फाइल हो सकता है, उनके पास भी ये पावर है that they may consider waiving of the mandatory cooling period of six months in cases जहाँ पे कोर्ट जो है वो कन्विंस्ड है that it is impossible to continue the marriage after exercising due caution. और फाइनली कोर्ट ने ये हेल्प किया कि जो कपल्स हैं वो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के पास ना पहुँचे under article 32 and 26 as a constitutional remedy, बल्कि वो सबसे पहले जाएं फैमिली कोर्ट के पास, उस कोर्ट के पास जो कि उनके एरिया के जुरिस्डिक्शन के अंदर है, ताकि इस पूरे इशू को रिजॉल्व किया जाए कि जस्ट बिकॉज जो मैंडेटरी कूलिंग पीरियड है उससे ना देखा जाए और divorce जल्द से जल्द ग्रांट कर दिया जाए, इसका मतलब ये नहीं है कि वो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के पास पहुंच जाए। So this was all about the case जहाँ पे ये हेल्प किया गया कि वो केसेस, वो शादियाँ जो कि इररिट्रीवेबल ब्रेकडाउन हो चुकी हैं उसे एक ग्राउंड माना जाएगा divorce का, और जो मैंडेटरी कूलिंग पीरियड है वो नेसेसरी नहीं है इस तरीके की शादियों में। Thank you for watching this video. Don't forget to follow Nyaaya and do join us again for more of India's Laws Explained.